Hello friends, welcome to GK study. तो देश का पहला गायों का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है वो Himachal Pradesh में खुलने जा रहा है। हो सकता है कि आपने इसके बारे में पहले से ही पढ़ लिया हो, अगर नहीं पढ़ा है तो कम, जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम आपके होते हैं उसमें करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आपका बन सकता है क्वेश्चन, इससे दो चार निकल सकते हैं। तो इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तो देखिए न्यूज़ क्या ये है कि देश का जो पहला गायों का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस होगा वो Himachal Pradesh के ऊना जिले में खोला जाएगा। ठीक है, तो ये देश का पहला है यानी कि भारत का पहला है। तो क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे ये बन सकता है कि भारत देश का पहला जो गायों का जो काउ होती है उनका centre of excellence Himachal Pradesh के किस कौन सी स्टेट में खोला जाएगा, अगर स्टेट वाइज पूछते हैं, या फिर Himachal Pradesh के किस जिले में खोला जाएगा तो वो खोला जाएगा आपका ऊना में। अब इसमें होगा क्या क्या ये एक बार देख लेते हैं कि इस सेंटर में सारे काम जो होंगे वो रोबोट के माध्यम से किए जाएंगे, यानी कि जो टेक्नोलॉजी है उसको एक स्टेप ऊपर लिया जाएगा। और जितने भी यहाँ पर काम होते हैं, चाहे वो आपका गोबर उठाने से रिलेटेड हो गया, दूध निकालने से लेकर हो गया, या फिर गायों में जो बीमारी होती है उनमें कौन-कौन सी बीमारियां उनको लगी है, उन सभी की जानकारी जो है वो आपकी किसके द्वारा दी जाएगी, वो रोबोट के माध्यम से, जो भी रोबोट्स होते हैं उनके माध्यम से दी जाएगी। ठीक है, तो ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ी चीज़ है और गर्व की बात है अगर आप हिमाचली हो कि ये जो देश का पहला सेंटर होगा वो Himachal Pradesh में खोला जाएगा। ठीक है, तो ये कौन से देश की सहायता से खोला जा रहा है, ये आपका डेनमार्क की सहायता से खोला जा रहा है, जो कि Himachal Pradesh के ऊना जिले में खोला जाएगा। ठीक है, और इसके लिए केंद्र सरकार जो है वो 44 करोड़ की वित्तीय मदद जो है वो करेगी। ठीक है, तो इसके लिए बहुत जल्दी जो है वो एमओयू साइन किया जाएगा। तो एक तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस देश की सहायता से खोला जा रहा है। ठीक है, दूसरी बात है कि कौन से स्टेट में खोला जा रहा है और कौन सा जो है वो आपका जिला होगा। तो ये आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो याद रखनी है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक जो है वो एचएस की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन नहीं किया है तो आप GK STUDY ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से जाकर, वहां पर एचएस की टेस्ट सीरीज चली हुई है जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं, डेमो टेस्ट दे सकते हैं। पॉलिटी के हैंडमेड नोट्स अगर आपको चाहिए तो वो भी आप जाकर जो है वहां पर नोट्स वाले सेक्शन में देख सकते हैं। ठीक है, अभी पॉलिटी के नोट्स जो है पूरी बुक लक्ष्मीकांत प्लस एनसीईआरटी आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल रही है, ऐसा प्राइस आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा ऑल ओवर हिमाचल। तो आप एक बार जाकर चेकआउट कीजिएगा, एक सैंपल भी उसमें दिया गया है। ठीक है, तो उसके बाद आप जो है वो परचेज कर सकते हैं। आगे बात करते हैं, इस केंद्र इस जो आपका ये खुलने वाला है, ठीक है, उसके लिए जो है वो आपका 10 हेक्टेयर जमीन का जो है वो चयन कर लिया गया है। देश के पहले सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में जो है वो रोबोट काम करेंगे। ठीक है, ये अपने आप में एक अजूबा होगा। वैसे बहुत सारे लोगों ने पहले इस चीज़ को नहीं देखा होगा और जब ये खुल जाएगा तो आप जाकर वहाँ पर देख भी सकते हैं। इन रोबोट की मदद से ही जो है वो गायों का दूध निकाला जाएगा, दूध में कितना प्रोटीन फैट है और गायों को किस तरीके की खुराक दी जानी है, ये सारा जो आंकलन है, इनकी कैलकुलेशन है, वो आपके रोबोट ही करेंगे। ठीक है, खराब दूध को जो है वो अलग से कंटेनर में जो है वो रखा जाएगा और गाय को कौन सी बीमारी हो रही है, ठीक है, या कोई कुछ कमी तो नहीं है, कुछ खुराक देनी है, ये सभी कुछ जो है वो आपके रोबोट एक दिन पहले ही जो है वो आ, आपको जो भी वहाँ का जो है वो सब कुछ डाटा वो एक दिन पहले ही बता देंगे। ठीक है, इसके साथ साथ जो सेंटर की सफाई होगी, जितना भी वर्क होगा वो भी सारा काम जो है वो रोबोट करेंगे। ठीक है, तो सुनने में बहुत अच्छी चीज़ लग रही है, बाकी जब होगा तब की तब देखा जाएगा।
तो डेनमार्क क्या है कि डेनमार्क के जो है वो उसकी सहायता से ये प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है और वही जो है उत्तम किस्म की दो दो सौ गायें जो है वो himachal pradesh में देगा, यानी कि 200 गायें जो है वहाँ पर डेनमार्क की सहायता से रखी जाएंगी। और ए एम यू जो आपका एम ओ यू है, सॉरी, ठीक है, साइन होने के बाद केंद्र का काम जो है वो आरंभ कर दिया जाएगा। 40 करोड़ रुपए के अराउंड जो है वो केंद्र की सहायता जो है वो दी जाएगी और उसके अलावा डेनमार्क जो है उसकी सहायता से ये सारे काम किए जाएंगे। 200 गायें जो है वो डेनमार्क की तरफ से दी जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि दूध जो आपका दूध उत्पादन है उसको बढ़ाने में भी मदद मिलेगी और एक himachal pradesh में रह रहा है तो हिमाचली होने के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बहुत गर्व की बात है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक, I hope आपको पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।